Hi guys, welcome back to my channel and if you are new to this channel, please take a moment and subscribe to my channel So guys, आज की वीडियो में हम बात करेंगे जब मैंने ड्रॉइंग करना स्टार्ट किया था, जब मैं 6th 7th में थी तो तब की मेरे पास cool drawing files है तो मैं आपको अपनी सारी पुरानी drawing files जितनी भी मेरे पास इस टाइम है अपने school time की जब मैं 6th 7th class में थी तब की मैं आपको drawing files दिखाऊंगे और तब की आप मेरे drawings देखना और तब मेरे drawing में और आज मेरे drawing में बहुत ज़्यादा improvement आ गया है आप खुद ही देख लेंगे वो drawing files देखके तो गाइस इसनी सारी मेरे पर drawing files रखी अपनी school time की तो बहुत ही मैंने काफी time बात देखी अपनी drawing files और मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा था ये अपनी पुरानी drawing files देखके मेरे को अपनी अब जो मैं drawing बनाती हूं उसमें इतना ज़्यादा difference दिखा था बहुत ज़्यादा improve कर ली है मैंने अपनी drawing practice करकर के तो मैं दिखाऊंगी कि मेरे अपके sketches और पुराने sketches में कितना ज़्यादा difference आ चुका है आपको यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो वह पूरा एंग तर देखना चलिए मैं आपको अब यह सारी अपनी drawing file दिखा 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 दिखुए So guys, यह है मेरी 5th class की drawing file इसकी condition बहुत ज़्यादा बेकार हो गई पूरी फट चुकी है क्योंकि बहुत ज़्यादा पुरानी है So guys, इसमें मैंने बिल्कुल भी सिभ आउट्लाइन बना रखिये, इसके sketches ने, बिल्कुल भी इसके face में shading ने कर रखिये और यह है मेरी 6th class की drawing file और यह है मेरी 7th class की drawing file और गाइस यह ऐसा होता था स्कूल में जब जैसे drawing file complete हो जाती थी तो हमारी drawing teacher इसको इसको ऐसे फार जैती थी ताकि कोई और बच्चा इस पर sign ना करवा पर कवा लांगा स्कूल मेरी और मेरी जिस्टर की ट्राइंग बनाई थी और ये आल्या बट बनाने की गोशिश कर रहे थी ये भुवन दाम देखो बिलकुल भी मैंने फेस में शेडिंग नहीं कर रखी और ये 2017 की ड्राइंग है मेरी कर दो चनाई आल्या बनाई प्राइंग प्राइंग है और ये कुछ मैंने वाटर कर पेंटिंग्स पी बना रखी है इसकी और ये है वो बड़ी वारी ड्राइंग फाइल किψास्था कि पास्था ओन्राइंग ऑटेश्स पी लगाईंग टूए उप उरो बना रखी बना रखी है बढ़ में उपड़ी हूड़ी है स्नुषाक और कर समा एल और यह स्केच बनाया था मैंने निपिका पॉडुकून का और यह बनाया था मैंने रन्बीर कपूर का तो देखो आप बिल्कुल भी शकल मैच नहीं कर रही है और यह वाज हमक ओड़ान फैल की है जब मैंने ग्रेडज पैंसल के ग्रेडज यूज करने शक्रू किये थे फरस्ल र Micheal तो पैंसल के ग्रेडज यूज से मैं बहुत ज़ाधा इंप्रूब्मेंट आई थी और इसी के बाद से मैंने बहुत जादा प्रैक्टिस करना शुरू कर दिया था तो आप देख सकते मेरे पिछले sketches में जो मैं normal pencil से बनाती थी और इस sketches में जो मैं grades यूज करके बनाती हूं इन दोनों में बहुत जादा difference है और गाइस मैं अब यह लिए ड्राइंग बना रही हूं तो आप देखो इन दोनों में कितना जादा shading का भी difference है और dark areas का भी बहुत जादा difference है तो guys I hope आपको मेरे सारी drawings जो भी मैं पूरानी आपको drawings दिखाई बहुत को पसंद आई हो और आपको difference भी देखने में मिला होगा जो मैं आप drawing बनाती हूं उसमें और जो मैं पेले drawing बनाती थी उसमें So guys I hope आपको यह video बहुत पसंद आई हो और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो please like this video and please do comments and please guys subscribe to my channel and click on the bell like. Thank you. Take care. Bye guys.